तो हाई गाइस, मैं आज मैं बताऊंगा wordpress के नेक्स्ट पार्ट के बारे में और आज मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि इंपॉर्टेंस ऑफ टैग और साथ ही साथ मैं आपको ये बताऊंगा कि कैटेगरीज का क्या इंपॉर्टेंस होता है और किस प्रकार से जो है कि जो भी हम टैग यूज़ करते हैं उनका क्या इंपॉर्टेंट होता है, ये मैं आपको आज के स्टूडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। फिलहाल अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो भी आप टैग्स देखते हैं, यहाँ पे जो भी आप देख रहे हैं, यहाँ पे अभी फ़िलहाल ये जो पोस्ट लिखा गया है, फिलहाल मैं आपको एक पोस्ट में लेके चलता हूँ और यहाँ पे जो भी पोस्ट आप देखेंगे उसमें एक टैग्स लगा होता है और यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे आपको टैग्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे। मैं आपको यहाँ पे दिखाने की कोशिश करता हूँ। एक अलग से आपको टैग्स का ऑप्शन दिया जाता है, कुछ अलग से टैग का ऑप्शन दिया गया रहता है। इसमें देखेंगे तो कई सारे टैग लगे हुए हैं, देख सकते हैं हम इसमें लगा हुआ है M I mix four colour, M I mix four feature और कई सारे यहाँ पे अलग अलग जो है कि यहाँ पे नेम के जो कि टैग्स लगे हुए हैं। अब मैं आपको ये बता दूं कि टैग्स एक्चुअल में होते क्या हैं और टैग्स का यूज़ क्या है और ये आपको कैसे बेनिफिट पहुंचाते हैं, किस प्रकार से आपके SEO को और ज़्यादा बूस्ट करते हैं। जो भी अभी फ़िलहाल आप देख रहे हैं, ये जो भी आप आर्टिकल देख रहे हैं, जो भी आर्टिकल है इसको कैसे बूस्ट करते हैं और आप जो भी SEO करते हैं उसको और ज़्यादा किस तरीके से ऑप्टिमाइज़ करते हैं ये टैग्स, इसके बारे में आप सबसे पहले जान लीजिए। और यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि जैसे मैं बैक करूँगा इसको, यहाँ पे अभी आप देखेंगे तो यहाँ पे एक अलग से टैग्स का यहाँ पे ऑप्शन दिया गया रहता है। ये जो पोस्ट आप देख रहे हैं, पोस्ट में आप देखते हैं एक नीचे की तरफ आपको टैग्स का ऑप्शन दिया गया रहता है। जैसे कि मैंने प्रीवियस ट्यूटोरियल में आपको कैटेगरीज के बारे में बताया था कि कैटेगरीज एक्चुअल में होता क्या है, इसको यूज़ कहाँ पे करना है, किस प्रकार से इसको यूज़ करेंगे, कहाँ कहाँ इसके यूजेस हो सकते हैं, ये सारी चीज़ें मैंने आपको प्रीवियस ट्यूटोरियल में बताया था। फिलहाल मैं आपको ये बता दूं कि ये टैग्स क्या इंपॉर्टेंस है और इसका यूज़ क्यों करते हैं और क्यों आपको करना चाहिए। अगर आप जो कि wordpress पे अपनी वेबसाइट को डिज़ाइन कर रहे हैं और यहाँ पे काम करना चाहते हैं, एड्स लगा रहे हैं AdSense का, इस प्रकार से टैग्स जो है, यहाँ पे जो टैग्स लगे हुए हैं, ये टैग्स आप देख रहे हैं, ये कैसे आपकी जो भी आर्टिकल है उसको कैसे बूस्ट कर सकते हैं, सबसे पहले आप ये जान लीजिए। तो यहाँ पे मैं आपको दूँ टैग्स एक्चुअल में होता क्या है। टैग्स होते हैं जो भी आप आपने देखा होगा वीडियो, आपने वीडियो वॉच की होगी या फिर अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो आपको ईजी तरीके से समझ में आ जाएगा कि यहाँ पे ये टैग्स होते क्या हैं। जैसे कि हम कीवर्ड्स बोलते हैं, कीवर्ड्स जो है कि हम लगाते हैं, या फिर जो है कि इंस्टाग्राम पे अगर आप काम कर रहे हैं, फेसबुक पे काम कर रहे हैं, तो फेसबुक में आपने देखा होगा हैश टैग हम लगाते हैं। आप सबको पता होगा हैश टैग जो है कि on money, hashtag make money, hashtag कई सारी चीज़ें हैं जो कि हैश टैग करके हम लगाते हैं। तो उससे क्या होता है कि हमारी पोस्ट जो है कि इंस्टाग्राम की पोस्ट जो है और भी बेटर तरीके से और भी ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाती है। इसी प्रकार से अगर हम बात करें तो यहाँ पे भी सेम तरीका, सेम मेथड यहाँ पे यूज़ किया जाता है। बस यहाँ पे ये है कि हैशटैग का यूज़ नहीं किया जाता है, आप डायरेक्टली जो है कि यहाँ पे टैग लगा पाते हैं। अब देखिए मैं आपको ये बता दूं कि यहाँ पे जब क्लिक करते हैं पोस्ट में, तो पोस्ट में जो कीवर्ड्स हम यूज़ करते हैं उसमें और जो टैग्स है उसमें बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट है। आप देख लीजिए यहाँ पे अगर हम पोस्ट में जो कीवर्ड्स को यूज़ करते हैं, जैसे गूगल एम्प्लॉयज़ यहाँ पे कीवर्ड यूज़ किया गया है, तो यहाँ पे मैं आपको तो ये जो कीवर्ड्स यूज़ किया गया है इसमें और ये टैग्स में बहुत ही डिफरेंस है। देख लीजिए यहाँ पे ये टैग्स जो यूज़ किया गया है ये अलग से मतलब एक्सटर्नल एक्स्ट्रा बूस्ट करती है आपकी जो ये पोस्ट है उसको और ज़्यादा बूस्ट करने में मदद करती है। बस आप इतना समझिए कि ये टैग्स का यूज़ है कि आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट प्रोवाइड करती है। अगर आप इसको यूज़ नहीं करते हैं, आप सिर्फ कीवर्ड्स का यूज़ करते जा रहे हैं, आप कीवर्ड्स जगह जगह पर अपनी वेबसाइट में अपने आर्टिकल में दे रहे हैं, तो इससे आपको ज़्यादा कुछ बेनिफिट नहीं होने वाला है। आप कोशिश करिएगा कि टैग्स का ये इस्तेमाल करिए, जो भी आर्टिकल लिखें उन सारे आर्टिकल में टैग्स का इस्तेमाल करिए, जिससे आपको एक्स्ट्रा बूस्ट मिलेगी आपकी आर्टिकल को और भी ज़्यादा तेज़ी से आपकी आर्टिकल यहाँ पे ऑप्टिमाइज़ होगी। तो यहाँ पे सारे मेरे पोस्ट देखेंगे, सारे के सारे पोस्ट में मैंने टैग्स यूज़ किया और मैं हमेशा टैग्स को यूज़ करता हूँ। ऐसा कुछ नहीं है कि मैं टैग्स को यूज़ नहीं करता, हमेशा जो भी पोस्ट होते हैं उसमें टैग्स का इस्तेमाल करता हूँ। और टैग्स यूज़ करने का मतलब ये नहीं है कि कहीं से कीवर्ड्स को कॉपी किया और डायरेक्टली पेस्ट कर दिया, उसको डिफरेंट होना चाहिए, आपका कीवर्ड्स डिफरेंट होना चाहिए और ये टैग्स डिफरेंट होना चाहिए। इन केस अगर कीवर्ड्स नहीं रैंक करता है तो टैग्स की मदद से आपकी आर्टिकल रैंक कर सकती है। तो इस प्रकार से आप जो कि काम कर सकते हैं यहाँ पे wordpress पे। और आप समझ चुके हैं किस तरह से टैग्स का यूज़ करते हैं, टैग्स होते क्या हैं और इनका इस्तेमाल करने के लिए सिंपली अगर हम बात करें तो कोई भी पोस्ट को आपको एंटर करना है। इस पोस्ट को मैं ओपन करता हूँ और इस पोस्ट को ओपन करने के बाद सिंपली अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको नीचे की तरफ आना है और टैग्स को फाइंड आउट करना है। देखते हैं ये टैग्स का एक इस तरीके से आपको टैब दिखेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आप जो कि जो भी टैग्स लगाना चाहते हैं उसको लगा सकते हैं। सिंपली मैं यहाँ पे इस तरीके से लिखता हूँ तो सिंपली मैंने ऑन मनी लिखा। उसके बाद अगर हम बात करें तो सिंपल सा एक कॉमा आप यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, कॉमा डालेंगे तो ऑटोमेटिक जो है कि यहाँ पे ये आपकी पोस्ट यहाँ पे ऐड हो जाएगी। देखते हैं ये पोस्ट ऐड हो चुकी है। तो इसी प्रकार से आपको एक एक करके पोस्ट को लगाना है, जिससे अगर हम बात करें तो आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। फिलहाल मैं इसे अपडेट कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखते हैं ये अपडेट हो चुका है और यहाँ पे अभी आप देखेंगे तो यहाँ पे ऑन मनी का एक अलग से यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे देखने को मिल रहा है। ये जो मैंने ऐड किया अभी ये ऐड हो चुका है। तो इस प्रकार से आपको टैग लगाने होंगे जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिले। अभी फ़िलहाल अगर हम बात करें कैटेगरीज़ का यूज़ कहाँ कहाँ पे होता है, जैसा कि मैंने प्रीवियस ट्यूटोरियल में बताया था कि ये जो कैटेगरीज आप देख रहे हैं इस कैटेगरीज़ का इस्तेमाल आप पेजेस में कर सकते हैं, आप जो कि पोस्ट में कर सकते हैं। आप चाहिए तो इसका इस्तेमाल जो है कि और भी मल्टीपल वेबसाइट, जैसे कि हम कई तरह की लेआउट की वेबसाइटें बनाते हैं, अलग-अलग लेआउट की वेबसाइट हम डिज़ाइन करते हैं, तो उसमें आप कर सकते हैं। इसका यूज़ अगर हम बात करते हैं यहाँ पे मेनू में कर सकते हैं। आपका जो भी मेनू है, मेनू बार है, यहाँ पे आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और भी कई सारी जगहों पे इनका इस्तेमाल होता है, जो कि आगे चल के हम और भी समझेंगे, प्रैक्टिकली समझेंगे किस तरीके से जो कि हम इन सारे टैग्स का, हम इन सारे जो कि कैटेगरीज का इस्तेमाल करेंगे और कैसे यहाँ से रिजल्ट हम लेंगे। तो आई होप tutorial आपको पसंद आएगी। हम मिलेंगे नेक्स्ट में बात करेंगे और टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में। तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.